Would you believe if I tell you कि ये मेरे डे नंबर थ्री के बाल हैं, यानी कि मैंने तीन दिन पहले अपने बालों को शैम्पू किया था और आज आप देख सकते हैं कि वही बाउंस, वही ग्रेस, वही शाइन मेरे बालों में आज भी दिख रही है। हल्का सा ऑयल है स्कैल्प पर, that okay and that's fine, लेकिन आप रेस्ट ऑफ द बाल देखिए, जो ग्रेस, जो शाइन दिख रही है, आई एम सुपर हैप्पी। तो अगर आपको एक ऐसे जन हैं जो रिबॉन्डिंग कराने की सोच रहे हैं या केराटिन ट्रीटमेंट कराने की सोच रहे हैं या हेयर स्पा कराने की सोच रहे हैं, तो आज के वीडियो को अवश्य देखिए। देखिए, मैं तो नहीं बोलूँगी क्योंकि मैं बोलती हूँ तो आप बोलते हैं कि मैं बोलती हूँ। तो आज मैं आपको सीधा दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप अपने बालों में इतनी खूबसूरत सी शाइन और बाउंस लेकर आ सकते हैं for a longer period of time. ना सिर्फ ये, रिबॉन्डिंग के बाद, केराटिन के बाद कोई Hair Growth नहीं होती है, बहुत सारे लोगों को परेशानी भी होती है। इस ट्रीटमेंट के बाद आपको Hair Growth, रीग्रोथ और बहुत कुछ मिलने वाला है। तो मैं कुछ नहीं बोल रही हूँ, let's see what needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और बहुत पॉजिटिव है। जल्दी से नीचे लिखकर बताइए कि आपका नाम क्या है। भाई हम भी आपको संबोधित करना चाहते हैं, आपको अप्रिशिएट करना चाहते हैं कि thank you so much Shivani ji आपके खूबसूरत से कमेंट के लिए, ना कि seven four five five two I D को। जी हाँ, तो प्लीज जल्दी से नीचे अवश्य लिखिएगा, I would love to know your name. अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna। बेहतरीन DIY रेमेडीज हफ्ते में तीन दिन मैं यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर करती हूँ, इसीलिए नीचे जो लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है आप उसको क्लिक कर दीजिए, परिवार का हिस्सा हो जाएंगे। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगे और आप भी मेरे परिवार की तरह यहाँ पर टाइमली पहुंच पाएंगे। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ एक 3-STEP प्रोसेस जिसको अगर आप फॉलो करते हैं रिलीजियसली, जैसा बता रही हूँ एग्जैक्टली वैसे ही करते हैं, तो आपको Hair Growth भी होगा क्योंकि हम आपके स्कैल्प पर फोकस करने वाले हैं, आपके रूट्स पे फोकस करने वाले हैं और आपके बालों में जो शाइन आएगी उसके बारे में तो मैं आपसे कहना नहीं, बस दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि आपके बालों में जो क्यूटिकल्स होते हैं वो परेशान हो जाते हैं, वो स्प्लिट अप हो जाते हैं, तो स्प्लिटेंस आ जाते हैं, फ्रिज आ जाता है, बाल वेवी हो जाते हैं और भी बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। लेकिन अगर आप इस चीज को फॉलो करेंगे तो जिस दिन करेंगे उस दिन तो बस कमाल ही हो जाएगा, लेकिन इस रिजल्ट को आप सस्टेन भी कर सकते हैं। स्वेटर नहीं पहनेंगे तो स्टैटिक नहीं आएगा जैसा कि यहाँ आ रहा है, और अगर बालों को अच्छे से मैनेज करेंगे, यू नो, बांध कर रखेंगे, तो इस रिजल्ट को आप और भी लंबे समय तक के लिए एंजॉय भी कर सकते हैं। तो रेडी एवरीबॉडी, जल्दी से शुरू करते हैं। What all needs to be done. Step number 1 के लिए आपको अपने बालों में ऑयलिंग करनी है, बहुत जम के चंपी करनी है। मैंने रिसेंटली ये वाला वीडियो आपके साथ शेयर किया था, यही ऑयल मैंने अपने बालों में लगाया और जम के चंपी करी है, ओवरनाइट के लिए अपने बालों में रहने दिया है और next day before actually the application of this remedy मैंने अपने बालों को फिर से अच्छे से मसाज किया। देखिए, हम मसाजिंग को जो चंपी मम्मी पहले करती थी उसको बहुत लाइटली लेते हैं, जबकि ये खुद अपने आप में बहुत खूबसूरत सी एक रेमेडी है।
एक एफर्ट है बालों के लिए कि ब्लड का सर्कुलेशन वहां पर आ सके। तो इस रेमेडी को करने से पहले अगर आप अच्छे से अपने बालों की जो रूट्स हैं उनको आ, मसाज करेंगे बहुत जेंटली, क्योंकि ऑयल लगा हुआ है, you need not be very like बहुत जोर से नहीं करना है, बहुत सॉफ्ट हैंड से सिर्फ अपने ये जो प्यारे से फिंगर कुशन्स हैं इनसे ही मसाज कीजिए एंड जस्ट रिलैक्स। ओके, आपको बहुत रिलैक्स्ड वे में काम करना है क्योंकि कई बार घाई घाई में ही हम बाल तोड़ देते हैं, राइट? तो बहुत सॉफ्टली काम करना है। और इसके बाद आपको करना है स्टेप नंबर टू, जिसके लिए आपको आपके रूट्स के लिए एक मिक्सचर रेडी करना है। बहुत ही सिंपल है, जस्ट डोंट वरी। ये उन लोगों के लिए बहुत कारगर है जिनके रूट्स में दर्द होता है। अगर आपके होता है please let us know in the comment section कि किस प्रकार से आपके जो रूट्स हैं वो दर्द करते हैं, स्कैल्प में पेन होता है, हेयर फॉल ऑब्वियसली हो रहा होगा बिकॉज ऑफ इट. तो we want to know what are you facing actually. तो इसके लिए आपको प्रिपेयर करना है एक चम्मच एलोवेरा जेल। देखिए, अगर आप प्लांट बेस्ड यूज करना चाहते हैं वो भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्योंकि मेरे पास बचा हुआ है लास्ट जो मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट है, तो मैंने एक चम्मच एलोवेरा जेल लिया है और इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच अदरक का रस। अब देखिए, अदरक वैसे ही बहुत तीखा होता है, आप सभी ने खाया हुआ है, लेकिन जब इसका एप्लीकेशन बालों में किया जाता है तो ये बहुत सटल वे में ब्लड का सर्कुलेशन रूट्स में बुलाता है और रूट्स को सूद आउट करता है। आई वुड इंसिस्ट कि आप इसके बारे में पढ़िए, you are going to be amazed and mesmerised कि भाई इतनी सिंपल सी चीज और इतना गजब का रिजल्ट। जी हाँ, ये डेफिनेटली कर सकता है। Do give this a try. तो मैंने एक अदरक को अच्छे से मिन्स कर लिया है, you know, अच्छे से ब्लेंड कर लिया है पानी के साथ, थोड़ा सा पानी के साथ, और इसका जो रस था वो मैंने एलोवेरा जेल के साथ ले लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मेरा जो स्कैल्प का डिकॉक्शन है जो मुझे वहां लगाना है वो रेडी हो चुका है। इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि एकदम एक जैसा हो जाए, एकदम मतलब कंप्लीटली ज़रूरत नहीं है कि आप ब्लेंड करें या ब्लेंडर का इस्तेमाल करें, हाथ से या स्पून से मिला लीजिए और थोड़ा सा लेके आप अपने सिर्फ रूट्स पर अप्लाई करेंगे। You are not going to apply it all over your lengths, क्योंकि लेंथ पर हम दूसरा काम करेंगे। स्टेप थ्री, इसके लिए आप सिर्फ अपने रूट्स पे अप्लाई करते जाइए। आपने मसाज किया हुआ है, ब्लड का सर्कुलेशन ऑलरेडी वहां पर है, जिंजर आके आपके रूट्स को वो स्ट्रेंथ देने वाला है जो उसको ग्रोथ के लिए, और जो जिनको दर्द होता है इट इज बिकॉज आपके फॉलिकल्स कमजोर हो रहे हैं, ये उसमें भी आपको हेल्प करता है। Believe me, you are going to have amazing results. इसलिए just deposit and don't try to massage. Simple hand से जितना कर सकते हैं, दैट्स इट, इससे ज्यादा नहीं। डन। अब हम आ जाते हैं स्टेप नंबर थ्री के लिए, जिसके लिए हम केयर करने वाले हैं आपकी लेंथ के लिए। देखिए, यहाँ पर स्वेटर की वजह से इसमें थोड़ा सा स्टैटिक आ गया है, बट मेरे बाल आज डे थ्री पर भी बहुत ज्यादा मैनेजेबल और बहुत ज्यादा डिसिप्लिन्ड है। सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, इसलिए खुद ट्राई कीजिए और खुद चेकआउट कीजिए कि जो मैं कह रही हूँ वो सच है या नहीं, और आप बेहद खुश हो जाएंगे। ये तो मुझे गारंटीड पता है, तो चैलेंज कर लीजिए मुझे भी, वीडियो को भी, इस एट्रीब्यूट हर चीज को आप कर सकते हैं। इट्स अमेजिंग। आपके बालों के लिए अब आपको क्यूटिकल्स के लिए, लेंथ्स के लिए एक मास्क प्रिपेयर करना है, जिसके लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है दो बड़े चम्मच हाइबिस्कस पाउडर। अगर आपके घर में गुड़हल का पौधा है तो आप फूल और पत्ते दोनों ले सकते हैं, इनको ग्राइंड कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने घर में गुड़हल को के फूलों को और पत्तों को सुखा के रखा है तो इसको ग्राइंड करके पाउडर में तब्दील कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो है। और इसमें मैंने लिए हैं टू कंप्लीट एग्स। अब अगर आप एग के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप इसमें बनाना का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि केले का, ना पका हुआ ना कच्चा, बिल्कुल एडिक्वेट जो आप खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो आप यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। It's a little bit effort, लेकिन अगर आप इत्मीनान से करेंगे ना, बिलीव मी, आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं, नो प्रॉब्लम एट ऑल, जैसी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए। और अच्छे से विस्क करते रहिए, करते रहिए। जब आप अच्छे से एक पेस्ट अचीव हो जाए, जैसा कि आप अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं, your mask is ready. Just two ingredients, जी बिल्कुल, सिर्फ दो इंग्रेडिएंट जो अपने आप में दिग्गज इंग्रेडिएंट हैं। आप सिर्फ एग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्यूटिकल्स के लिए, आप सिर्फ हिबिस्कस पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इतने पावरफुल चीजें हैं और जब दोनों साथ में करते हैं तब तो एक्सटेंडेड रिजल्ट्स मिलते हैं, जिससे आप हमेशा खुश रहते हैं। तो इन दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप बालों का पार्टीशन करते जाइए और अपनी क्यूटिकल्स पर लगाते जाइए। स्कैल्प पर लगा सकते हैं, जी बिल्कुल लगा सकते हैं, पर क्योंकि हमने hair growth की रेमेडी की है तो अगर आप उसको काम करने दें और नीचे इसका एप्लीकेशन करें तो बहुत बढ़िया। लेकिन अगर आपको ऐसे जन है जो कंफर्टेबल हैं कि भाई हम जड़ से ही लगाएंगे तो जड़ से लगा लीजिए, नो प्रॉब्लम एट ऑल। और अच्छे से अपनी पूरी की पूरी लेंथ पर पार्टीशन वाइज करते जाइए, बैक हेयर में भी और सामने भी, राइट। और अच्छे से बन बना के और शावर कैप पहन लीजिए और इस मैजिकल पोर्शन को अपने बालों में काम करने दीजिए, आपके क्यूटिकल्स को डिसिप्लिन बनाने दीजिए। वो जो शाइन आपको चाहिए उसके लिए आपको इसे मिनिमम 45 मिनट्स अपने बालों में रखना पड़ेगा। आप चाहें तो इसको ट्वेंटी मिनट्स में भी आपको रिजल्ट्स मिल सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी डेंसिटी कैसी है, आपके बालों की क्वालिटी कैसी है। But 45 minutes is a safe time जो हर बालों की क्वालिटी के लिए काम कर जाएगा। और उसके बाद आप इसको नॉर्मल शैम्पू कर लीजिए। अंडा है, स्मेल आएगी for sure, but believe me जो शाइन मिलेगी ना, स्मेल वेल सब भूल जाओगे आप। तो अच्छे से अपने बालों को जब आप वॉश कर लेंगे, you are going to be really happy. मैंने रात को हेड वॉश किया था, that's why I could not show it to you. तो आज मैं शूट कर रही हूँ, this is day number three. कल का पूरा दिन मेरे बाल बहुत अच्छे थे, मैंने पूरा दिन खोल के रखे हैं, दैट्स वाई यू नो थोड़ा सा वेव। बट अगर आप बालों को बांध के रखेंगे, ढंग से रखेंगे, You are going to be amazed because इतने सॉफ्ट बाल, भाई अंडा अकेला ये काम कर सकता है, हिबिस्कस अकेला ये काम कर सकता है, दोनों को साथ में किया है, गजब के रिजल्ट्स के लिए डेफिनेटली ट्राई कीजिए। Answering questions around the remedy, क्या बच्चे यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, बच्चों के बालों में बहुत अच्छी शाइन आएगी, ट्राई कीजिए अगर उनको स्मेल से परेशानी नहीं है तो। अदरवाइज अंडा या बनाना आप हटा दीजिए, सिर्फ हिबिस्कस पाउडर लगा लीजिए, वो भी अच्छे रिजल्ट्स देगा। क्या इससे बालों में रंग आता है? देखिए अगर आप प्लांट बेस्ड गुड़हल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको टेम्पररी कलर मिलता है, जी हाँ, लेकिन पाउडर्ड फॉर्म में वो पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो सिर्फ नरिशमेंट और कंडीशनिंग मिलती है, नथिंग मोर। क्या हम इसको, अ, एवरी हेड वॉश पे कर सकते हैं? जी नहीं, अंडा है भैया, आपको हमेशा इस्तेमाल नहीं करना है, फोर्टनाइटली कर सकते हैं, लाइक 15 दिन में एक बार कर सकते हैं इफ एट ऑल बहुत ज़्यादा अनमैनेजेबल बाल हैं। और जब आपको लगे कि रिजल्ट्स आ गए हैं या बाल थोड़े से डिसिप्लिन्ड हैं, मैनेजेबल हैं, तब आप इसको यू नो रेगुलेट कर सकते हैं कि मंथली कर लिया या 2 महीने में एक बार कर लिया, that's all. Any side effects? Nothing that I can tell you. अगर आप इंडिविजुअल किसी चीज़ से एलर्जिक हैं तो ऑब्वियसली आपको उसे स्किप कर लेना चाहिए, लेकिन अदरवाइज आप ब्लेंड करके जब इस्तेमाल करते हैं तो परेशानी नहीं होती है। Give it a try, patch test ले लीजिए and decide for yourself, simple. Low porosity, high porosity कौन कौन ट्राई कर सकता है? सभी इसको ट्राई कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, लेकिन लो पोरोसिटी वालों को, अ, बहुत फ्रीक्वेंटली नहीं करना चाहिए, महीने में एक बार is just fine, not regularly. High porosity वाले can try it out, no problem at all. लेकिन you really need to understand one thing कि regulation of the remedy is very important, यानी कि सोच समझ के कि जितनी आवश्यकता है उतना ही ट्राई किया जाए। पहली बार में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल गए जी बस यही है जो है, और अगली बार दोबारा no. Regulated use is the key. Good, अच्छे से रिजल्ट्स मिल गए, अब क्या करें? अब वापस इस वीडियो में आइए और लिखकर बताइए परिवार को कि भाई आपके लिए क्या मैजिक हुआ है, ताकि उनको भी कॉन्फिडेंस मिले और वो भी इसको अपने लिए ट्राई कर सकें। अगर प्रेजेंटेशन पसंद आई है तो थम्स अप दिए बिना कोई नहीं जाएगा। It's important for the creators, भाई हमारे लिए यही है प्रोत्साहन आपका, तो प्लीज लाइक करना नहीं भूलेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो आप देख चुके हैं क्या मैजिक यहाँ पर होते हैं, इसीलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो। और अगर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई है जिसको इस वीडियो की आवश्यकता है, do share it with them and let them know that there is somebody called Preity Prerna जो ऐसी गजब की रेमेडीज आप सभी के साथ शेयर कर रही है और आप लोग काफी खुश हैं। Thank you so very much for all your love and support. मैं आप सभी से बहुत ही प्रेम करती हूँ। Thank you, thank you, thank you. मिलती हूँ आप सभी से अपनी अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए stay tuned and stay connected to Preity Prerna. Thank you so much.